बिहार में पिछले सालों में पिछड़े वर्ग की राजनीति का वर्चस्व रहा है, तो ऐसे में prashant kishor के लिए क्या वहाँ पे स्पेस और एक्सेप्टेबिलिटी दोनों होगी? इस तरह का कोई आपने सर्वे करवाया, कोई डाटा एनालिसिस किया है, उसका कुछ निकला आपको फीडबैक?
देखिए, पहली बात तो मैंने अभी कोई वहाँ राजनीतिक पार्टी बनाई नहीं है, तो एक्सेप्टेबिलिटी अगर होनी है नहीं होनी है वो तो जब पार्टी बनेगी उसके चेहरे कौन होंगे।
उसी ओर बढ़, आप उसी ओर बढ़ रहे हैं,
आप बहुत सारे एजम्पशंस ले रही हैं कि मैं पार्टी बनाऊंगा, उस पार्टी का चेहरा मैं होऊंगा, उस पार्टी का और मेरे मेरे लिए एक्सेप्टेबिलिटी होगी कि नहीं।
तो ये एजम्पशन गलत है, ये एजम्पशन गलत है, हो सकता ना पार्टी नहीं बना सकते हैं आप।
गलत हो सकता है, हो सकता है। ये संभव है कि पार्टी मैं न बनाऊं, ये संभव है कि अगर पार्टी बने भी तो वो, मैंने हालांकि ये तो कल प्रेस में बोला है कि अगर पार्टी बनी भी तो वो prashant kishor की पार्टी नहीं होगी, ये उन लोगों की पार्टी होगी जो बिहार के धरती से जुड़े हुए हैं, वहाँ के मुद्दों को समझते हैं, वहाँ की समस्याओं का समाधान करने की काबिलियत रखते हैं और उससे बढ़ के जिनमें अभी ये जज्बा कायम है कि बिहार को आगे बदलना है। अगर सब आकर मिलकर एक साथ वो ऐसी कोई दल या ऐसे मंच या किसी पार्टी का निर्माण करेंगे तो prashant kishor भी उसमें एक मेंबर हो सकते हैं। लेकिन अगर आप थियोरेटिकली ये पूछना चाह रहे हैं, क्योंकि मैं हर जगह पढ़ता सुनता हूँ कि वहाँ जाति बहुत है, वहाँ तो जाति के आधार पर ही वोट होता है, मैं आपके दर्शकों को ये बताना चाहता हूँ ये बिल्कुल गलत बात है। बिहार में उतनी ही जाति है जितनी दूसरी राज्यों में जाति रेलेवेंट है पॉलिटिक्स के हिसाब से। ये ऐसा लगता है लोगों को कि बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में जाति का रोल ज़्यादा है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में कम है। ऐसी बात पहली बात तो है नहीं, ये पूर्वाग्रह को दिखाता है। दूसरी बात, अगर आप एग्जाम्पल लेकर देखेंगे, बहुतेरे अगर स्टेट इलेक्शन आफ्टर इलेक्शन में आपको बता सकता हूँ जहाँ पर लोगों ने जातियों से ऊपर उठकर वोट किया है।
दूसरा सवाल मेरा है जो कि राष्ट्रीय राजनीति से जुड़ा हुआ है, आप कांग्रेस के पास उसका रिवाइवल प्लान लेकर एक गए, तो जाहिर सी बात है आपने डायग्नोसिस भी किया होगा कि क्या दिक्कतें हैं। जो आपने किया उसके बाद क्या आपको ऐसा लगता है कि कांग्रेस आगे आने वाले दिनों में अपने पुराने रूप में लौटेगी और एक विकल्प के रूप में सामने आ पाएगी? और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर जो जॉइंट अपोजिशन है एक तरह से, उसमें कौन सा एक ऐसा कोई चेहरा है आपके नज़रिए से जिसकी कि पैन इंडिया एक्सेप्टेबिलिटी हो और जो एक विकल्प दे सकता है 2024 में?
देखिए, पहला जो कांग्रेस के साथ जो मेरी बातचीत हुई या जो भी मैंने ब्लूप्रिंट या जो भी अपनी समझ उनके साथ साझा करी, वो किसी एक चुनाव के नज़रिए से नहीं है। उसका पूरा आधार ये था कि आने वाले कुछ वर्षों में, पाँच सात दस वर्षों में कांग्रेस को मजबूत कैसे किया जाए। अगर राजनीतिक दल के तौर पर कांग्रेस मजबूत होगी तो स्वाभाविक है कि उनको इलेक्शन में भी उसका फ़ायदा होगा। लेकिन पूरा जो ब्लूप्रिंट है या जो पूरी सोच जिसको साझा करा गया है, उसका आधार ये नहीं था कि आप गुजरात कैसे जीतेंगे, कि 2024 कैसे जीतेंगे, कौन चेहरा बनेगा कौन चेहरा नहीं बनेगा। वो सिर्फ और सिर्फ इस बात पर था कि कांग्रेस अपने आप में अपने को कैसे मजबूत कर सकती है और उसके लिए उन, उनको किस तरह के क्या-क्या प्रयास करने होंगे।
आपने सवाल का जवाब नहीं दिया। विकल्प बन सकती है क्या कांग्रेस आगे?
कांग्रेस की जो सोच है और कांग्रेस का जो स्पेस है वो इस देश में इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होने वाला है।
जी।
अगर आप मेरे से पूछेंगे तो शायद कई वर्षों तक, कई दशकों तक ख़त्म नहीं होगा। इसका मतलब ये नहीं कि कांग्रेस प्रेजेंट फॉर्मेशन में कंटिन्यू करती रहेगी। अगर वो अपने आप को नहीं सुधारेंगे या जनता के आशाओं अपेक्षाओं के अनुरूप नहीं काम करेंगे तो संभव है कि ये फॉर्मेशन ना रहे। लेकिन कांग्रेस की जो सोच है या जो आइडियोलॉजी है, जिस स्पेस को वो रिप्रेजेंट करते हैं, वो तो डेमोक्रेसी में हमेशा रहेगी। जब तक इंडिया में मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है तब तक कांग्रेस की सोच या उनकी आइडियोलॉजी और उस स्पेस की जगह है।
ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਪਰਛਾਵਾਂ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਡੀਆਂ ਬਾਵਾਂ। ABP Sanjha ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਟੀਵੀ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਟਾਟਾ ਪਲੇ ਚੈਨਲ ਨੰਬਰ 1929 ਤੇ। ABP Sanjha ਦੇਖਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਕੇਬਲ ਆਪਰੇਟਰ ਨੂੰ ਅੱਜ ਹੀ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ। ABP Sanjha, ਜੋਸ਼, ਜਜ਼ਬਾ, ਜਨੂੰਨ।